नमस्कार, स्वागत है आपका बात बेबाक में। आपके साथ मैं हूं अभिषेक कात्यायन। चुनाव से पहले सियासी दलों के दावे की बात अगर हम करें तो वो होते रहते हैं और हर चुनाव से पहले ऐसा होता है, हर प्रदेश में ऐसा होता है, हर देश में ऐसा होता है कि जो भी राजनीतिक दल हैं वो चुनाव से पहले अपने अपने दावे करते हैं, वो दम भरते हैं और बताते हैं कि वो किस इलाके में कितनी बड़ी जीत हासिल कर सकते हैं या वो एक तरफा जीत हासिल कर सकते हैं। ये सारी चीजें होती हैं। बिहार में भी ऐसा हो सकता है और इसमें कोई नई बात नहीं होती है। लेकिन बिहार में एक बात देखने को मिली कि आंकड़ों के जरिए दावेदारी ये पहली बार इधर देखने को मिला है लोकसभा चुनाव को लेकर, क्योंकि अभी तारीख का ऐलान भी नहीं हुआ है, अभी सीटों का बंटवारा नहीं हुआ है, अभी यह स्पष्ट नहीं हुआ है कि कौन किसके साथ रहेगा, कौन किस गठबंधन में रहेगा, क्योंकि उसको लेकर भी कयास लगते रहते हैं। लेकिन इस बीच प्रदेश के उप मुख्यमंत्री और बीजेपी के नेता Sushil Modi ने एक बयान दिया। उन्होंने कहा कि बिहार में NDA के पक्ष में एक तरफा जीत तय है और वो इस आधार पर कि उन्होंने आंकड़े गिनाए। उन्होंने कहा कि लड़ाई जो है वो 65 और 35 की है। 65% आबादी, 65% वोट बैंक NDA के साथ है, यह दावा Sushil Modi ने किया है और कहा है कि विपक्ष बमुश्किल 35% वोट तक सिमट कर रह जाएगा, इसलिए हमारे लिए चुनौती नहीं है। लेकिन जैसे ही Sushil Modi ने यह आंकड़े के जरिए दावेदारी अपनी ठोकी, वैसे ही विपक्ष मैदान में उतर आया। विपक्ष ने कहा कि एनडीए दिवा स्वप्न देख रहा है, दिन में सपने देख रहा है। RJD ने पहले हमला बोला। RJD ने कहा कि यह ख्याली पुलाव है और यह पुलाव एनडीए को बहुत पसंद नहीं आएगा, रास नहीं आएगा, क्योंकि चुनाव में दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। यहां तक कि शिवानंद तिवारी RJD के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं, उन्होंने ये कहा कि एनडीए ये कहकर एक भ्रम बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अपने भ्रमजाल में खुद ही फंस कर रह जाएगा एनडीए। इसके बाद कांग्रेस भी मैदान में उतरी और कांग्रेस ने यह कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि यह चुनाव एक तरफा होगा और वो एक तरफा महागठबंधन के पक्ष में होगा। उन्होंने ये कहा कांग्रेस ने कि 75% वोट बैंक जो है वो महागठबंधन के साथ है और एनडीए 25% में सिमट कर रह जाएगा। तो दावेदारी की जो जंग चल रही है उस पर हम चर्चा करेंगे। पहले ये रिपोर्ट देखिए। बिहार में हिस्सेदारी की जंग, वोट बैंक बांटने में जुटे नेता, एनडीए का 65% पर दावा, कहा 65 और 35 की है जंग। चुनाव में उतरने से पहले दलों के दावे तो आम बात है, सीटों की जीत की भविष्यवाणी भी सब करते हैं, लेकिन पहली बार बीजेपी ने एक बड़ा दावा कर सबको चौंका दिया। Sushil Modi ने कहा है कि एनडीए के पास बिहार का 65% वोट बैंक है और विपक्ष महज 35% में सिमटा है।
बिहार में जो लड़ाई होगी लोकसभा में, वो 65% बनाम 35% की लड़ाई है। यानी राज्य के 65% मतदाता वो हमारे साथ हैं और 35% मतदाता जो हैं अधिकतम राजद गठबंधन के साथ होंगे।
विपक्ष को नागवार एनडीए का दावा, Sushil Modi के बयान पर पलटवार। एनडीए देख रहा दिन में सपने, गलतफहमी पाल रहा है सत्ता पक्ष। Sushil Modi के बयान पर RJD ने पलटवार किया है और कहा कि एनडीए को गलतफहमी हो गई है। RJD ने पूछा कि एनडीए का इतना ही जनाधार था तो तमाम उपचुनाव हार क्यों गए। वहीं कांग्रेस ने भी एनडीए के दावे को हवा हवाई करार दिया है।
कि जैसे नीतीश कुमार के संजय सिंह हैं, वैसे भारतीय जनता पार्टी के सुशील कुमार मोदी हैं। कुछ भी बोलते हैं। जो 65 बता रहे हैं, 65 और 35 का हिसाब किताब, तो हम लोगों को तो एक भी नहीं जीतना चाहिए था, और वो भभुआ के अलावे कहीं जीत नहीं पाए। लोकसभा भी हम जीते, अररिया जोकीहाट भी हम जीते, विधानसभा जहानाबाद भी जीते। इसलिए इस बार जो है लड़ाई में पता चलेगा।
मोदी जी का आकलन फेल करेगा, Sushil Modi जी का। अगला चुनाव 75 बनाम 25 होगा बिहार में और महागठबंधन 75% सीट जीतेगी।
एक तरफ उप मुख्यमंत्री ने केंद्र की उपलब्धियों को एनडीए की संभावित जीत का आधार बताया है, तो विपक्ष ने नोटबंदी, जीएसटी और रोजगार की कमी को आधार मानकर महागठबंधन की जीत का दावा किया है। लेकिन आखिर में तय तो जनता को ही करना है। रजनीश, जी मीडिया, पटना। चलिए फटाफट चर्चा की शुरुआत करते हैं। जो मेहमान हमारे साथ जुड़े हैं उनसे आपका परिचय कराते हैं। हमारे साथ बीजेपी की तरफ से संजय टाइगर जी जुड़ गए हैं। इसके अलावा RJD की तरफ से मृत्युंजय तिवारी हमारे साथ हैं, सुहेली मेहता JDU प्रवक्ता हमारे साथ हैं और विनोद शर्मा कांग्रेस की तरफ से हमारे साथ जुड़े हैं। आप सभी मेहमानों का स्वागत है। शुरुआत संजय टाइगर जी आपसे करेंगे। बीजेपी की तरफ से चूंकि यह दावा आया उसके बाद एनडीए पूरा एकजुट इसमें नजर आया कि हां भाई 65% हमारे साथ है। इस दावों में दम किस आधार पर माना जाए, क्योंकि जातिगत समीकरण जो है और जातिगत आंकड़े जो हैं वो भी अगर बिहार का देखते हैं तो ऐसा लगता नहीं कि 65% एक तरफा एनडीए के पक्ष में, तो उसके पीछे दावे के पीछे वजह।
देखिए, आप अगर 2014 के लोकसभा चुनाव का विश्लेषण करिएगा
जी जी
तो 29.5% वोट भारतीय जनता पार्टी को मिली थी, एलजेपी को 6.1%, आरएलएसपी को 3.1%, लगभग 39% वोट एनडीए को मिला।
हम्म हम्म जी।
और जनता दल यू तब हमसे अलग होकर लड़ी थी, उसको 15% वोट मिला था।
हम्म
ये दोनों मिल जोड़ते हैं तो 54% होता है।
हम्म
और केंद्र सरकार और राज्य सरकार की जो उपलब्धि है उसके आधार पर जो एनडीए के वोट में इजाफा हुआ है, आप उसका आकलन करेंगे
हम्म
तो ये 65% पहुंचता है।
संजय टाइगर जी, अमूमन माना जाता है कि एक चुनाव आप जीत रहे हैं, नहीं, आप पिछले चुनाव के आधार पर इस बार वोट प्रतिशत नहीं तय कर सकते ना, क्योंकि एंटी इनकम्बेंसी जैसी चीज भी होती है।
तो जो चुनाव का विश्लेषण और अन्य फीडबैक के आधार पे
तो यह कैसे माना जाए कि अभी वर्तमान के हिसाब से आप सोच रहे हैं कि 4 साल पुराना आंकड़ा जो है इस बार 10% और बढ़ जाएगा?
नहीं, मैं मेरी बात सुनिए ना।
हम्म
तो ये जो चुनावी आंकड़ों का विश्लेषण और भी अन्य स्रोतों से फीडबैक के आधार पे हम इस निष्कर्ष पर पहुंचे हैं कि NDA के पक्ष में जनसमर्थन बढ़ा है और 65% वोट NDA को मिलेगा।
हम्म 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 हम्म
और बिहार में जब हम NDA अकेले लड़ी थी, नीतीश कुमार हमसे अलग लड़े थे, तो 31 सीट NDA के खाते में आई थी और 2 सीट नीतीश कुमार जीते के खाते में गई थी।
जी हाँ जी हाँ
अब हम दोनों मिलकर लड़ेंगे तो आप हिसाब मिला लीजिए और वोटों को जोड़ लीजिए। लोकसभा में लोकसभा वाइज हमारा वोट और नीतीश कुमार जी का वोट, NDA का वोट और JDU का वोट जोड़ लीजिए तो बिहार में लगभग 40 की 40 सीट NDA की झोली में जाने वाली है।
हाँ, चलिए ठीक है मृत्युंजय तिवारी जी, ठीक है मृत्युंजय तिवारी जी,
इसमें किसी को संशय नहीं होने चाहिए।
जी जी,
जिस समीकरण की बात कर रहा है NDA, क्या वो समीकरण बिहार में बनता प्रतीत हो रहा है? क्योंकि दावे आपकी तरफ से हैं, विपक्ष की तरफ से कि 75% हम जीतेंगे।
देखिए, ये NDA के लोग दिवा स्वप्न देख रहे हैं।
हम्म
अब कोई अगर दिन में ही तारे दिख रहे हैं तो अब इस पर तो कुछ टिप्पणी करना बेकार है।
जी
इनको ये एहसास होना चाहिए, पता होना चाहिए। ये कह रहे हैं कि ये इतना इतना 14 में आंकड़ा दे रहे थे और बोल रहे थे कि 10% और बढ़ेगा।
हम्म हम्म हम्म
इसीलिए बढ़ेगा कि आए दिन अभी बिहार में रोज हत्याएं, लूट, बलात्कार हो रहा है, इसलिए 10% इनको लोग वोट दे देगा।
हम्म
और चोर दरवाजे से सत्ता में आए हैं इसलिए लोग इनको वोट दे देगा।
केंद्र सरकार की उपलब्धियों और राज्य सरकार की उपलब्धियों के आधार पे 100 से ज्यादा जन कल्याणकारी योजनाएं चल रही हैं।
अब देखिए, अब लीजिए, अब पहले उन्हीं का, आप उन्हीं का सुन लीजिए पूरा।
ठीक है, ठीक है,
देश तरक्की कर रहा है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की प्रतिष्ठा बढ़ी है, अर्थव्यवस्था
हाँ सही है, सही आप कर रहा है, आपके आंकड़े हैं, लेकिन वो तिवारी मृत्युंजय जी बोल रहे हैं, मृत्युंजय जी बोल रहे हैं एक बार।
अरे भाई,
सुधार में आया है।
जी जी
आपको 110% मिल जाएगा, आप काहे चिंता कर रहे हैं?
हम्म
पहले चुनाव आने दीजिए ना। जब चुनाव आ जाएगा, उपचुनाव में कैसे धूल चटाए,
हम्म
अरे
मृत्युंजय तिवारी जी, हाँ
उपचुनाव में पता चल गया। अब जी
उपचुनाव में आप
जी मृत्युंजय तिवारी जी, दरअसल जातिगत
ऐसा है कि
कहां जीते थे?
जनसंख्या को बिहार को अगर देखते हैं
पहले इनका पूरा ले लीजिए,
अरे उपचुनाव
तो कुछ वोट बैंक ऐसा है जो माना जाता है कि NDA के साथ बिल्कुल जमा हुआ है।
पहले इनसे पूरा ले लीजिए, तब हम जवाब देंगे।
ऐसा माना जाता है कि महादलित जो है ये दरअसल NDA शब्द जी
भाई NDA के पहली बात समझिए, एनडीए से जीतन राम मांझी जी निकल गए।
हाँ
लोकसभा के चुनाव में जीतन राम मांझी जी हमारे साथ नहीं थे।
अब लीजिए, आप बोलना ही नहीं देंगे, आप पहले पूरा बोल आप बोल दीजिए पूरा।
हाँ हाँ,
लोकसभा चुनाव में उनकी पार्टी हमारे साथ नहीं थी, तो हम जो लोकसभा का आंकड़ा दे रहे हैं उसमें उनका वोट शामिल नहीं है।
भाई लोकसभा हम कह रहे हैं कि आपके पास जो भी आंकड़े हैं आज के डेट में, जब आप चुनाव में जाइएगा तो जनता को क्या कहिएगा कि आप हमको वोट,
ठीक है ठीक है जी। हम्म हम्म
आज ही के डेट में 65% है, चुनाव के समय और बढ़ सकता है।
एक मिनट एक मिनट एक, अब लीजिए, आपको देखिए ऐसे ऐसे नहीं होगा, तब हम नहीं बोलते, तब इनको बोलने दीजिए।
नहीं, आज ही के तारीख का
नहीं आप ही बोलिए चलिए
मृत्युंजय तिवारी जी आप अपनी बात कहिए।
65% बताया गया है ना, चुनाव आएगा तो और
संजय टाइगर जी, संजय टाइगर जी,
भाई,
बढ़ेगा
संजय टाइगर जी, मृत्युंजय
हमको
और आप सिकुड़िएगा।
जी, चलिए कोई बात नहीं है, आपकी बात को काटने का अधिकार होता है एक दूसरे को, ऐसा नहीं है।
हमको जवाब देने दीजिए ना।
चलिए बताइए, आप बताइए मृत्युंजय जी।
नहीं होता है तो पहले हम अपनी बात कर ले, इसके बाद ये बोले।
जी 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 जी,
हाँ वो करिए बात।
हम हमारे कहने का मतलब है, आप जो 65% वोट का दिखा रहे हैं सब्जबाग लोगों को, आपके पास वोट कहां से आया साहब?
हाँ हाँ जी। हम्म
आप कहां से लाइएगा वोट? जो जनता के साथ जनादेश का कत्ल किया हो, जनता को ठग करके आप जा रहे हैं, जनता को धोखा दे करके चोर दरवाजे से सरकार बना के हमको वोट दीजिए।
हम्म हम्म देखिए, उस हम
जनता ने आपको दिया था यहां राज चलाने के लिए वोट,
जनता से आपने वोट मांगा था
आपको आंकड़ों के जरिए भी बताएंगे मृत्युंजय जी।
आपने हमारा वोट देखिए, हमारा ये
नीतीश कुमार के नाम पर कि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री बने, नीतीश कुमार ही मुख्यमंत्री हैं। आपने तो नारा दिया था कि बिहार में बाहर हो नीतीश कुमार हो, तो नीतीश कुमार तो है मुख्यमंत्री।
ठीक है, नीतीश कुमार है ना,
और वोट विकास के लिए मांगा गया था, आपके भ्रष्टाचार पर पर्दा डालने के लिए वोट नहीं मांगा था नीतीश कुमार ने।
विकास तो ऐसा आप कर रहे हैं कि पूरा देश विश्व में शर्मसार हो रहा है बिहार। ऐसा विकास तो देखने नहीं किया होगा आज तक।
चलिए ठीक है
शर्मसार हुआ था 1990 से
ये विकास का कैसेट तो,
ठीक है ठीक है। सुहेली मेहता जी,
2005 तक, जब
ये विकास का
सुहेली मेहता जी, बीजेपी के दावे
स्कूटर पर सांड होया गया
नहीं,
को
था,
ये विकास का कैसेट बंद
JDU किस तरह से ले रहा है? क्या
स्कूटर
कीजिए,
JDU को भी लगता है कि एक तरफा लड़ाई होगी
पर जब सांड होया गया था उस समय बिहार शर्मसार
ये
2019 में?
हुआ था।
विकास का कैसेट बंद कीजिए।
चरवाहा विद्यालय के कॉन्सेप्ट पर शर्मसार हुआ था।
ठीक है ठीक है, हम आ रहे हैं, हम
इनके पास कोई
जब
आते हैं फिर।
वोट,
मृत्युंजय जी, मृत्युंजय जी, संजय
नरसंहारों की लंबी श्रृंखला खड़ी हुई
सुनने दीजिए ना
टाइगर जी, संजय
थी तब बिहार शर्मसार हुआ था,
इनके पास कोई वोट
टाइगर जी, संजय टाइगर जी,
और इसीलिए
सुनने दीजिए ना
वाट नहीं है,
जनता ने आपको बेदखल किया था।
आप लोग पहले।
कोई वोट वाट नहीं है।
संजय टाइगर जी, हम फिर आते हैं आपके पास। मृत्युंजय जी एक मिनट।
जनता को इन्होंने धोखा दिया है, इसलिए जनता चुनाव में इनसे
सुहेली मेहता जी बताइए, सुहेली
अब विकास पे
बदला लेगी।
मेहता जी बताइए कि अब बीजेपी के दावे पर JDU क्या कह रहा है?
वोट पड़ेगा, जात पात पे वोट नहीं पड़ेगा।
वो विकास भी जनता देख रही है।
अरे सुनने दीजिए ना आप लोग,
अब परफॉर्मेंस के आधार पे वोट पड़ेगा।
भाई आपके सहयोगी दल रुकेंगे तब ना, आपका सुनेंगे
आप शांत
संजय टाइगर जी
तब ना।
रहिए ना, हम सुन रहे हैं जी, बोला जाए
और मृत्युंजय जी प्लीज, सुहेली जी कुछ कह रही हैं। जी सुहेली जी,
जी। हाँ, प्रश्न फिर से दोहरा दीजिए, सुनाई नहीं दिया।
हम कह रहे हैं कि बीजेपी ने दावा किया, उसमें आप क्या सोचती हैं, आपको क्या लगता है, आपकी पार्टी को क्या लगता है कि वाकई एक तरफा मुकाबला 2019 में है?
बिल्कुल एक तरफा मुकाबला है, क्योंकि उस समय हम नहीं थे एनडीए के साथ, अभी हम एनडीए के साथ हैं।
हम्म हम्म हम्म
और हमने जो चुनाव लड़ा था, जिसका दावा मृत्युंजय जी कर रहे हैं, वो सात निश्चय के आधार पर किया था, विकास के वादे के साथ किया था हम लोगों ने।
हाँ जी, हम्म हम्म
और सरकार जब बदली उसके बाद भी सात निश्चय को एनडीए ने एक्सेप्ट किया, भारतीय जनता पार्टी ने।
हम्म हम्म
और उस आधार पर बिहार में विकास हो रहा है। हमारी NDA की जो सरकार है, अगला जो चुनाव लड़ेगी वो किसी जातीय समीकरण के आधार पर नहीं लड़ने वाली है, विकास के समीकरण के आधार पर लड़ने वाली है। जो आदरणीय नरेंद्र, बोलने दिया जाए, बोलने दीजिए, बोलने दीजिए
दिख रहा है, विकास दिख रहा है।
लेकिन सुहेली
मृत्युंजय जी,
बोलेंगे
मेहता जी, एक
सुनिए।
क्या देंगे? आप कह रहे हैं
सच्चाई है और सिर्फ
आदरणीय
विकास विकास,
आपने जो
बिहार में नहीं हर जगह ये
नरेंद्र मोदी जी और
विकास किया मृत्युंजय
सच्चाई है।
इतना
जी,
आदरणीय नीतीश जी,
जनता को आप बेवकूफ समझ रहे हैं क्या?
एक परिवार का विकास आपने किया है, वो दिखाई दे
मृत्युंजय जी बात सुनिए,
अरे क्या विकास हुआ बताइए
रहा है।
विकास की बात सुन के ही भड़क जाता है
अरबों खरबों की संपत्ति जो
भाई।
जनता भारती,
जमा किया है आपने,
इतना लूट हत्या बलात्कार के
विकास का बात
एक परिवार
बाद भी कोई
सुन के ही भड़क जाता है
का केवल विकास
विकास विकास कर रहा है
राष्ट्रीय
किया है,
तो हास्यास्पद है ना भाई।
जनता दल।
एक परिवार का विकास हुआ है 15 सालों के
अरे पहले विकास का नाम सुन के भड़किए मत, सुनिए
इतना बिहार
शासनकाल में।
मेरी बात को सुनिए।
शर्मसार हो रहा है,
अच्छा, संजय
कात्यायन जी,
इसके बाद भी विकास विकास किया जा रहा है।
टाइगर जी और मृत्युंजय जी प्लीज, मृत्युंजय जी एक मिनट प्लीज।
कात्यायन जी, कात्यायन जी, जनता जानती है,
हाँ जी,
लालू राबड़ी परिवार का विकास हुआ है 15 सालों में आपके शासनकाल में।
जनता जानती है कि एक मिनट टाइगर जी, एक मिनट बोलने दिया जाए। जनता जानती है कि एक तरफ सिर्फ परिवारवाद की विचारधारा पर चुनाव लड़ा जाएगा जिसमें सिर्फ परिवार का विकास होगा, और एक तरफ जो जिस मुद्दे पर लड़ा जाएगा वो बिहार के विकास के मुद्दे पर लड़ा जाएगा।
हाँ,
और जैसा एंटी इनकम्पिटेंसी की बात आपने कही कात्यायन जी, पिछले बाइट में आप कह रहे थे, तो मेरा ये मानना है इसमें कि एंटी इनकम्पेंसी तब होती है जो हमारे सामने चुनाव लड़ रहे हैं उनके सरकार को लोगों ने नहीं देखा है।
जी,
जनता जो है सो तुलनात्मक व्याख्या करेगी कि उस सरकार में क्या हो रहा था और इस सरकार में क्या हो रहा है,
लेकिन ये
कितना सीट मिल रहा है,
उसके बाद वो वोट देगी।
सुहेली मेहता जी कैसे सियासी दल नकार रहे
इसलिए अगर
कितना सीट मिल रहा है?
हैं कि
40 बिहार में 40 की 40 लोकसभा
जाति के आधार पर वोट
JDU को
सीटों
पड़ते हैं, इसको आप
40 दीजिएगा
को जीत रहा है,
नकार नहीं सकते,
ना?
दोनों
ये सच है।
अरे कितना सीट दीजिएगा बोल दीजिए।
NDA की सीट मैं बता रहा हूं। आप इस फेरा में क्यों हैं?
एक मिनट सुनने दीजिए आप लोग जी, बोला जाए फिर से।
ये सुहेली मेहता जी, इसको नकारा नहीं जा सकता कि जाति के आधार पर वोट पड़ते हैं, ये एक सच है।
ये शाश्वत सत्य है कि जातिवाद नहीं होना चाहिए।
हम्म
जाति तो है ही यहाँ पर और जाति के आधार पर भी वोट पड़ते हैं, लेकिन हम ये नहीं कह सकते हैं कि 100% वोट जाति के आधार पर होते हैं।
हम्म हम्म
जो लोग जातिवाद नहीं करते हैं वो विकास के नाम पर वोट करते हैं। और धीरे धीरे बिहार की जनता जाग गई है कात्यायन जी, इसलिए वो सिर्फ अब जाति के आधार पर वोट नहीं करेगी, और अगर जाति के आधार पर भी करेगी तो जाति भी अपना विकास खोजती है, जिसमें आदरणीय नीतीश कुमार जी ने और पूरे NDA ने
हम्म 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 ठीक है जी,
जाति, हर स्तर की जातियों के लिए, जो समाज के पिछले पायदान के, सबसे पिछले पायदान के जो लोग हैं उनके लिए जो विकास के कार्य हमारी सरकार ने किए हैं,
ठीक है,
विकास भागा कहाँ है, इसको खोजिए
उसकी
चलिए ठीक है,
पहले।
तुलना कहीं से किसी भी सरकार से नहीं की जा सकती है।
ठीक है सुहेली मेहता जी, ठीक है, बिल्कुल। अब कांग्रेस को चर्चा में शामिल करते हैं।
और देश में ये पहला राज्य है जो हर जाति के लिए हर तरह के विकास के लिए पैकेज ला रहे हैं।
विनोद शर्मा जी, कहा यह जा रहा है कि पिछले 2-3 दशकों में, कहा जा रहा है कि पिछले 2-3 दशकों में बिहार में कांग्रेस के हाथ से मुस्लिम वोट बैंक निकल गया, कांग्रेस के हाथ से जो दलित या महादलित जो भी है वो वोट बैंक निकल गया, सवर्णों ने कांग्रेस का साथ छोड़ दिया। तो अगर ये सारा वोट बैंक खिसक चुका है तो कांग्रेस महागठबंधन को या कहें कि यूपीए को कितना योगदान दे पाएगी?
देखिए, कांग्रेस अपने बल पर भी चुनाव लड़ी थी तो 2 सीट जीती थी और अधिकांश सीटों पर लड़ाई में थी पिछले इससे पहले लोकसभा में। और अभी पूरे देश में जहां भी चुनाव हो रहे हैं कांग्रेस पार्टी अधिकांश सीटों पर जीत रही है। लोकसभा देखिए, हमारे 44 से 48 4 सीट MP बढ़ गए अभी हाल में, तो निश्चित रूप से कांग्रेस का मत प्रतिशत बढ़ा है, लोगों का झुकाव बढ़ा है और केंद्र की जो नीति थी, जो वादे थे, सारे खोखले साबित हुए हैं।
जी।
तो निश्चित रूप से कांग्रेस की ओर देश की जनता देख रही है। और बिहार के जो हालात हैं, नीतीश कुमार जी चूंकि चेहरा बनाए जा रहे हैं, तो बिहार की जनता जरूर पूछेगी कि बालूबंदी में क्या हुआ, शराबबंदी में क्या हुआ, और इतने अपराध बढ़े हैं, मर्डर बढ़े हैं, रेप बढ़े हैं, बड़ी बड़ी घटनाएं हो रही हैं। मुजफ्फरपुर जैसे सरकारी संरक्षण में बच्चों के साथ बलात्कार किया गया, तो ये सारी बातों का जवाब देना होगा। और निश्चित रूप से जिस समय नीतीश जी का चेहरा सामने लाया भाजपा ने, उसका वोट तो खुद आधा हो गया। और अभी टाइगर साहब ने भी साबित कर दिया कह के कि 2 सीट जीते थे, 2 सीट जीते थे।
नीतीश जी के चलते ही आपको विधानसभा में, नीतीश जी के बदौलत ही विधानसभा में आपको सीट मिली थी।
अभी टाइगर जी ने कहा, इन्होंने जदयू की औकात बता दी, ये बता के कि 2 सीट भी, और उसी हिसाब से ही 2 के हिसाब से उनको सीट मिलेगी।
और बिहार में कांग्रेस पार्टी के पास न नेता है, न कार्यकर्ता है, न वोट है।
और निश्चित रूप से ये तय हो जाएगा कि भाजपा राफेल घोटाला, जहां राफेल घोटाले से घुली है भाजपा, वहीं यहाँ बालू घोटाला क्या है तो समय बताएगा।
केवल सदाकत आश्रम बचा हुआ है कांग्रेस पार्टी के पास, केवल सदाकत आश्रम है कांग्रेस पार्टी के पास।
घबराइए नहीं, समय आ रहा है आपका भी।
लेकिन जरा एक बात बताइए विनोद शर्मा जी, हमारा सवाल जो था उसका
चक्र घूमता है, चक्र घूम के जगह बना रहा है।
नीतीश जी तो संजीवनी
जवाब आप नहीं दे पाए कि जब
टाइगर साहब, आपने
लिए हैं,
सारे वोट बैंक
जदयू
आपको तो हर
आपके पास से
की औकात बता दी
बोल रहे हैं।
खिसक गए, विनोद शर्मा जी जब सारे वोट बैंक
कि 2 जीते थे, आपने खुद बता दिया अभी चैनल पर सर्वप्रथम बताया, तो
ये तो पिछले
आपके पास से
आप उनको
लोकसभा
खिसक गए तो क्या यह
हैसियत बता के,
चुनाव में 2 सीट मिली थी,
माना जाए कि महागठबंधन सिर्फ
आपने उनकी हैसियत बता
इसमें छुपाने की
RJD के
दी कि
बात कहाँ
भरोसे है?
आप उनको उसी हिसाब से प्रतिनिधित्व देंगे 2 सीट के हिसाब से।
है?
तो निश्चित रूप से कांग्रेस बहुत
महागठबंधन तो सिर्फ RJD के भरोसे रह गया क्योंकि आपके
उसकी चिंता में आप मत
अच्छी
पास तो कुछ
रहिए,
बात नहीं,
बचा नहीं।
पूरे एनडीए एकजुट है, 40 सीट जीतने की रणनीति बना रहे हैं।
चिंता क्यों नहीं रहेगी भाई, हमारे साथ रहे नीतीश जी, हमको चिंता होगी नहीं तो किसको होगी। आपके साथ वो भागे थे,
आपको कितना सीट मिलेगा RJD में ये बताइए
हमने मुख्यमंत्री बनाया था, हमको तो चिंता होगी कि नीतीश जी का सामान बचे, आप उनको सामान, अरे वो जिंदा हो गए, अरे दो सीटों भी, अरे दो भी जीते थे 2 लोकसभा में, हम यही औकात उनकी भी थी, और उस औकात पर मत कूदिए, जगह पर वो भी आ जाएंगे और उनके
आपको। अरे नीतीश जी के चलते आप जिंदा हो गए। आपको 4 सीट था विधानसभा में, 4 से 27 हो गए, 4 से 27 हो गए विनोद जी।
अच्छा संजय टाइगर जी एक मिनट,
साथ आप भी आ जाइए। क्योंकि
आपके पास
संजय टाइगर जी आप please, Sanjay
चेहरा आपने नीतीश
Bihar में क्या है
Tiger ji,
जी को
भाई?
Sanjay Tiger ji please एक मिनट रुक जाइए।
चेहरा बना दिया है और आपका वोट
बिहार में क्या है आपके पास?
विनोद शर्मा जी, विनोद शर्मा जी,
पूरी तरह से भाग गया है,
लालू जी आपको कितनी
विनोद
क्योंकि बिहार के लोग
सीटें
शर्मा जी,
जान गए हैं कि नीतीश जी
देने जा रहे हैं?
विनोद शर्मा जी, विनोद शर्मा जी, हमारा सवाल है, विनोद शर्मा जी मेरा एक सवाल है आपसे कि आपने उसका जवाब नहीं दिया कि जब कांग्रेस का सारा वोट बैंक खिसक गया तो RJD के भरोसे महागठबंधन है सिर्फ।
ने महागठबंधन में विश्वासघात किया, राजद और कांग्रेस को छोड़ के भागे, बिहार की जनता ने पसंद नहीं किया है और उपचुनाव में उसका देखने को मिला है नतीजा। तो निश्चित रूप से नतीजे लोकसभा और खास करके आने वाले विधानसभा में दिखेगा, जब पूरी तरह से महागठबंधन की सरकार बनेगी और नीतीश जी को सोचना होगा कि अब किसके जाए।
मुगालते में मत जिंदा रहिए, मुगालते में मत रहिए।
चलिए
उपेंद्र कुशवाहा जी भागने के
खाता नहीं
बहुत अच्छी बात।
रास्ते में है, पासवान जी की भी
खुलेगा बिहार में, खाता
चलिए
चर्चा
नहीं खुलने
संजय
हो रही है,
देंगे।
टाइगर जी अब अगला सवाल आपसे, संजय
वो समय आ चुका है।
इसी उम्मीद में रहिए,
टाइगर जी अगला सवाल आपसे है।
टाइगर साहब, आप भ्रम मत पालिए, आप
दूसरे के भरोसा रहिए।
ठीक है संजय टाइगर जी,
दिवा स्वप्न देख रहे हैं, देखिए हमको कोई इसमें नहीं है।
आप लोगों का खाता नहीं खुलेगा, खाता नहीं खुलेगा।
खाता अपनी चिंता कीजिए, आप कहाँ जा रहे हैं,
विनोद शर्मा जी मेरी
अरे हम तो 40
वापस जा रहे हैं।
बात सुनिए,
सीटें जीतेंगे।
सपना देखना कोई गलत बात थोड़ी है।
विनोद शर्मा जी, विनोद शर्मा जी मेरी बात सुनिए, विनोद शर्मा जी प्लीज जरा सुना करिए, मैं यहां से कोई सवाल पूछ रहा हूं तो उसे भी सुनिए, वरना कोई फायदा ही नहीं है फिर डिबेट का।
देखता है, लेकिन वैसा सपना देखे रास्ता पर है।
संजय टाइगर जी, अब जरा एक बात बताइए, यही सवाल मैं आपसे पूछ रहा हूं। दरअसल जातिगत वोट के आंकड़े जो हैं वो मेरे पास हैं, उसके आधार पर अगर हम देख रहे हैं तो यह कहा जा रहा है कि इस बार बीजेपी चूंकि JDU के साथ है और JDU को जो पिछले 1.5 दशक में मुसलमानों का मुस्लिम वोट बैंक जो उसके साथ था वो अब छिटक सकता है, जो एक बहुत बड़ी तादाद है, लगभग 16%। माना यह जा रहा है कि बमुश्किल 1-2% वोट इस बार NDA को मिलने वाला है, क्योंकि अब बीजेपी साथ आ गई है।
कारण बताइए कात्यायन जी, क्यों छिटकेगा, कारण भी बता दीजिएगा।
कोई वोट छिटकने वाला नहीं है और वोट जुटने वाला है।
हम्म
और इस बार बिहार में और देश में विकास के मुद्दे पर चुनाव होगा।
हम्म हम्म
विकास, विकास और केवल विकास।
बलात्कार के मुद्दे पर, बलात्कार के नहीं है, लूट के, पेट्रोल पंप लूट, बैंक डकैती के नाम पर चुनाव होगा।
सारे जातीय आंकड़े और ताना बाना ध्वस्त होने वाले हैं। जातीय उन्माद पैदा करने वाले लोग निराश होंगे।
विकास की धारा उल्टी दिशा में मोड़ दी गई, सारे विकास के रास्ते बंद कर दिए नीतीश जी ने और सारे पुलिसकर्मियों को शराब में लगा के छोड़ दिया है, तो कैसे विकास होगा?
जातिवादी पार्टियों का सफाया होगा। विकास की जीत होगी, NDA की जीत होगी। पुनः नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश में NDA की सरकार बनेगी, इसमें कोई शंका नहीं है, कोई शुबा नहीं है।
विकास संभव नहीं है बिहार का। बिहार फिर पिछली स्थिति में चली गई है।
आप मानते हैं कि 2014 में जिस तरह से तमाम पिछड़ी जातियों का वोट बीजेपी के साथ आया था वो इस बार फिर आएगा?
विजय माल्या को देश लूट करके भगाने के लिए इनको विकास के लिए वोट देंगे लोग।
अरे वो आपके शासन काल में उन्होंने लूटा था, हमारे आते तो डर से भाग गए, ला रहे पकड़ के, कड़ा कानून बनाया है।
पूरा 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 लूटा दिया, देश का खजाना खाली कर दिया, पेट्रोल 100 रुपया पहुंच रहा है,
यूपीए के शासन काल में डिफॉल्टर लोगों को बैंकों में पैरवी किया कांग्रेस के
रुपया गिर के जी,
चलिए ठीक है,
नेताओं ने
महंगाई कहाँ
मृत्युंजय तिवारी जी,
और उसके आधार पर उनको
चला गया।
संजय टाइगर जी, संजय टाइगर जी, संजय टाइगर जी, चलिए
पैसा दिया था। हमारे डर से तो भाग गए विदेश में।
रुपया का अभी
मृत्युंजय
कानून बनाया है,
हमने
तिवारी जी के पास सवाल है।
पकड़ के ला रहे हैं,
रिकॉर्ड स्तर पर पेट्रोल का भाव
सवाल संजय टाइगर जी प्लीज,
पकड़ के ला रहे हैं।
वित्त
वो अंतर्राष्ट्रीय बाजार की समस्या है।
संजय टाइगर जी,
अंतर्राष्ट्रीय बाजार की कांग्रेस पर
मंत्री जी के साथ मीटिंग हो रहा है उनका।
ग्लोबलाइजेशन के युग में,
संजय टाइगर जी, संजय टाइगर जी, Vinod
62 रुपया पर कांग्रेस गया था तो दिया।
भूमंडलीकरण
अब
Sharma ji please, Sanjay
के दौर में
72 रुपया चला गया।
Tiger ji,
बाजार की ताकतें ये सब चीजें निर्धारित करती हैं।
भूमंडलीय पहले नहीं हुआ था क्या? अरे भाई रुपया को संभालिए, जीरो होने जा रहा है रुपया का वैल्यू।
संजय टाइगर जी और विनोद शर्मा जी प्लीज, एक एक करके बोला करिए, एक एक करके
आप चिंता मत
जीरो ना,
बोलिए, वरना कोई फायदा नहीं
करिए,
चिंता क्यों नहीं करें, हम नागरिक हैं
है इस चर्चा का।
आप अपनी पार्टी संभालिए।
देश के। आज ये महंगाई
संजय टाइगर जी प्लीज।
कोई राहुल गांधी को नेता मानने को तैयार नहीं है,
बढ़ते जा रहा है, पेट्रोल ना ना, अरे भाई वो अपनी चिंता कीजिए ना।
अब मृत्युंजय जी आपका सवाल है।
न पार्टी के अंदर न पार्टी के बाहर, और
आप क्या है परंपरा,
मृत्युंजय जी, यही जातिगत आंकड़े
दीप में स्वप्न देख रहे हैं।
आडवाणी जी को साइड किया,
आपके लिए भी मैं पेश कर रहा हूं।
दीप, अरे आपने क्या क्या केसरी जी को, सीताराम केसरी के साथ क्या
मुरली मनोहर जी को साइड किया, अभी कितने लोग, केसरी जी तो सम्मानित नेता थे,
विनोद शर्मा जी प्लीज,
किया?
केसरी जी ने पार्टी को जिंदा
एक परिवार
विनोद शर्मा जी,
किया।
की पार्टी है, एक
कोई
विनोद शर्मा जी और संजय
वंश की पार्टी
परिवार की पार्टी नहीं
टाइगर जी प्लीज,
है।
है, ये भ्रम मत पालिए।
आपके यहाँ लोकतंत्र है क्या?
आपके यहाँ
विनोद शर्मा जी,
RJD में लोकतंत्र है क्या?
गुजरात की पार्टी है, गुजरात के अध्यक्ष, गुजरात के प्रधानमंत्री, गुजरात के वित्त मंत्री और गुजरात के
आप लोग वंशवादी पार्टी है,
विनोद शर्मा जी और
राजनीतिक सलाहकार,
परिवारवादी पार्टी है, हम हैं लोकतांत्रिक
संजय टाइगर जी प्लीज, प्लीज एक एक
गुजरात
पार्टी।
करके बोला करिए।
पार्टी बन के रह गई आपकी।
ऐसे ऐसे डिबेट देखिए, ऐसे debate नहीं होगा, सबको अपने अपने बारी में बोलने का,
Vinod Sharma ji please, Sanjay Tiger ji please. आप लोगों से मैंने सवाल एक एक करके लिया तो जरा दूसरे से भी सवाल लेने दीजिए।
जिसको अपना बारी जिसका आता है वो बोले, ऐसे डिबेट नहीं होगा तो कोई फायदा नहीं है, डिबेट बंद कीजिए जी।
मृत्युंजय तिवारी जी, मृत्युंजय तिवारी जी, वही जातिगत आंकड़े एक बार आपकी तरफ बढ़ा रहे हैं, चूंकि अलग अलग पार्टियों से मैं पूछ रहा हूं, आपसे भी वही सवाल।
दलित, मुस्लिम और बाकी जो पिछड़ी जातियां हैं, जो अत्यंत पिछड़ी जातियां हैं, वो क्यों ऐसा हुआ कि पिछले 1.5 दशकों में कहा जाता है कि जिस पर RJD और कांग्रेस का अधिकार, एकाधिकार होता था, वो छिटककर नीतीश कुमार के पाले में आ गई।
जी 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 जी,
सवर्ण और वैश्य ये बीजेपी के पारंपरिक वोटर माने जाते हैं, तो फिर वो तो वैसे ही बहुत बड़ी तादाद में वोट लेकर बैठ जाएंगे, फिर आपके पास क्या है?
ये आंकड़ा कहां से आप लाए?
नहीं, ये मैं बता रहा हूं कि जो नहीं, हम बता रहे हैं, सुनिए, Yadav vote bank, Yadav vote bank RJD का है और आज भी उसी के साथ है।
ये कौन कह दिया कि हमारा वोटर छिटक के चला गया? हमारा आप देख लीजिए, जब हम एक मिनट एक मिनट एक मिनट,
मुसलमान वोट बैंक इस बार माना जा रहा है कि आपके साथ जाएगा।
जब हम एक मिनट एक मिनट एक मिनट, जब हम बुरे से बुरे दौर में भी थे 2010 में भी और 2014 के लोकसभा चुनाव में भी, आप वोटों का परसेंटेज देख लीजिए, ये
हाँ जी, हाँ, हम्म हम्म हम्म
देखिए अब अभी पानी पीना पड़ रहा है टाइगर जी को,
लाख जुगाड़ लगा ले।
और बुरा दिन
बार बार बार
अब
आना बाकी है।
बार पानी पीना पड़ रहा है अभी जवाब देने में।
अब देखिए, फिर ऐसे डिबेट नहीं होगा, ऐसे डिबेट नहीं होगा, सबको अपना अपना बारी है, बोलने दीजिए।
एक minute Sanjay ji please, Sanjay Tiger ji please, एक बार बात करने, उनको बोलने दीजिए, हमारे पास वक्त की कमी है। मृत्युंजय जी बोलिए।
तो इसीलिए वोट वाट इनके पास नहीं है, जुगाड़ टेक्नोलॉजी से सरकार बनाते हैं।
हाँ, आपके पास कौन वोट है?
नीतीश कुमार जी कभी उसके सहारे, कभी उसके सहारे, बीजेपी कभी, ये अकेले आज तक ये लोग सरकार बना पाए हैं अपना बिहार में, अकेले सरकार बना पाए हैं।
आप सवर्ण वोट आज तक ले नहीं पा रहे हैं। हम्म हम्म
तो इसलिए इन लोग के पास वोट, अब रुकिए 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 ना, वोट वाट इन लोगों के पास नहीं है।
देश में अकेले बना के बैठे हुए हैं।
हम्म
ये 65% का सपना देख रहे हैं, हम लोगों को कोई ऐतराज नहीं।
हम्म हम्म
जब निकलेगा रिजल्ट वहां तब इनको पता चल जाएगा।
हम्म
जैसे बिहार विधानसभा चुनाव में ये दावा कर रहे थे
सुहेली मेहता जी कुछ कह रही हैं, वो एक बार सुन लीजिए, वो शायद आपकी किसी बात पर कह रही थी।
अरे विधानसभा में आप अपने बूते पर
सुहेली मेहता जी,
कि
नहीं आए थे, नीतीश जी ने
सुहेली मेहता जी कुछ कह रही हैं।
भाई
आपका साथ छोड़
Please please
नीतीश
दिया है, ये क्यों नहीं आप सुन रहे हैं?
Sanjay Tiger ji please, Suheli Mehta ji,
कुमार जी को तो आप लोगों, नीतीश
जिनके भरोसे आप पुनर्जीवित हुए थे,
Suheli Mehta ji आप बोलिए।
कुमार जी को आप लोग,
आप तो 22 सीट पर सिमट गए थे 2010 में, और तब रामविलास जी आपके साथ थे, वो अभी मेरे
नीतीश
Sanjay
साथ हैं।
कुमार जी को तो हम लोगों
Tiger ji
अब क्या
ने
please, Sanjay
दुर्गति होने वाली है?
लालू जी ने जीवन दान दिया, नीतीश
Tiger ji please. Suheli Mehta ji कुछ कह रही हैं, एक
2010
कुमार जी फिर से
बार सुन
में
जो है
लीजिए। सुहेली मेहता जी, सुहेली मेहता जी
22 सीट पर आ गए थे।
कात्यायन जी, कुछ दल जो हैं कात्यायन जी, कुछ विशेष जाति पर अपना एकाधिकार समझते हैं, लेकिन जनता बहुत पढ़ लिख चुकी है, क्योंकि आदरणीय नीतीश कुमार ने शिक्षा का अलख जो जगाया है बिहार में, हर महिला, हर युवा, हर लोग इस चीज के लिए जागरूक है कि कौन सरकार हमारा विकास कर रहा है, हमारे राज्य का विकास कर रहा है।
जी, हाँ जी, हम्म हम्म हम्म
इसलिए अगर किसी को गलतफहमी है कि मुस्लिम वोट का, यादव वोट का, दलित वोट का या अति पिछड़ा पिछड़ा जो भी वोट, तो
हम्म हम्म
सब आप ले लीजिए,
हर वर्ग के लोग इस चीज के लिए जागरूक हो गए हैं कि विकास सब चीज से ऊपर है, सभी
नहीं, तो क्या आपको
सबका इज्जत
जाति से ऊपर है।
लगता है क्या कि
सिर्फ
लूट रहा है,
ये जो चुनाव
जाति से,
बहू बेटियों की
होगा वो जाति
एक मिनट
इज्जत लूटी जा रही है,
से ऊपर होगा?
अरे आप
मृत्युंजय जी,
और रोज मर्डर हो रहा है,
इज्जत लूटने वाले राजवल्लभ यादव
अरे मेरी बात तो करने
रोज
किस पार्टी में है?
दीजिए,
हत्या हो रहा है,
इज्जत
एक मिनट,
रोज
लूटने वाले,
एक मिनट, आपने
बलात्कार हो रहा है, सृजन
बहू बेटियों की इज्जत लूटने वाले
कात्यायन जी,
घोटाला हो रहा है, शौचालय
राजवल्लभ यादव
जी
घोटाला
आपके पार्टी में
एक
हो रहा है,
है।
मिनट, एक मिनट,
मोहम्मद शहाबुद्दीन आपके
और आप कह रहे विकास
एक मिनट कात्यायन जी।
चलिए, तो अपने अपने दावे हैं और वो दावे ऐसे हैं कि एक दूसरे की बात को काटने की पूरी जुगत भिड़ा रखी है सबने, क्योंकि दूसरी पार्टी कोई अलग दावा कर रही है, एक पार्टी कोई अलग दावा कर रही है, लेकिन इसके बीच एक दावा ये देखिए, सच्चाई यही है कि हर पार्टी जानती है कि जाति आधारित वोटिंग होती है और जाति के आधार पर ही वोटर्स जो हैं वो जाते हैं और अपने उम्मीदवार को वोट करके आते हैं। लेकिन फिर भी इस बार यह दावा किया जा रहा है कि 2019 में विकास पर वोट पड़ेगा और वाकई ऐसा अगर होता है तो जाहिर तौर पर समीकरण कुछ भी हो सकते हैं जो सियासी पार्टियां शायद सोच नहीं सकती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का हमारे साथ जुड़ने के लिए और बात बेबाक में फिलहाल नमस्कार।